Hello friends, welcome back my YouTube channel. तो आज Sandhya ki Rasoi में हम फिर लेके आए हैं एक नई रेसिपी। तो चलिए इसको हम बनाते हैं। यहाँ पर हमने कद्दूकस की हुई लौकी ली है। वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाती है इसलिए मैंने पहले से ही कद्दूकस कर ली है लौकी को। अब यहाँ पर हमने कटा हुआ प्याज लिया है और यहाँ पर थोड़ी सी अदरक ली है कटी हुई। अब हरी मिर्च ऐड करेंगे इसमें, थोड़ा सा हरा धनिया ऐड करेंगे। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसाले में लाल मिर्च पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच हल्दी पाउडर, छोटी चम्मच गरम मसाला और इसमें छोटी चम्मच अजवाइन लेंगे। दोनों हाथों से इस तरह से करके हम इसमें ऐड करेंगे और साथ में ही कस्तूरी मेथी ऐड करेंगे। इसको डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आ जाएगा। अब हम इन सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम एक कप आटा ऐड करेंगे। आटा अभी हम एक कप ऐड करेंगे, आगे ज़रूरत पड़ेगी तो और ऐड करेंगे। आधा कप इसमें बेसन ऐड किया है। अब लौकी में हम ये आटा खूब अच्छे से गूँथ लेंगे, पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। तो इस तरह से हमारा ये आटा गूँथ चुका है। अब इसमें हम दो चम्मच ऑयल ऐड करेंगे और इसको फिर से गूँथेंगे, क्योंकि लौकी में इतना पानी रहता है तो पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, उसी से ये आटा गूँथ के तैयार हो जाता है। तो ये आटा हमारा गूँथ चुका है, इसको रेस्ट के लिए बिल्कुल नहीं रखेंगे। अब इसकी हम पराठा बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने एक लोई ली है। अब इसमें हम सूखा आटा लपेट लेंगे दोनों साइड देखिए। अब इसको हम बेल लेंगे। एक रोटी के जितना हमें इसको बेलना है, बड़ा सा। फिर इसमें हम चम्मच से ऑयल अप्लाई करेंगे पूरे में। ऑयल अप्लाई कर लिया है। अब इसमें हम सूखा आटा ऐड करेंगे पूरे में। यहाँ पर सूखा आटा भी ऐड कर दिया। अब इसको हम फोल्ड करेंगे इस तरह से। अब आपको पता चल ही गया होगा कि ये यहाँ पर लच्छा पराठा बन रहा है। इस तरह से इसको हम फोल्ड करेंगे। देखिए फोल्ड हो गया। अब इसको हम फिर से सूखा आटा लगाएंगे इसमें और इस तरह से गोल गोल इसको हम बेल लेंगे। तो ये यहाँ पर हमारा पराठा बेल चुका है। अब इसको हम सेकेंगे। तो दूसरी तरफ तवा गर्म होने हमने रख दिया था, उसके ऊपर पराठा डाल दिया। अब इसको हम पलट देंगे। अब इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे पूरे पराठे पे। फिर से इसको हम पलट देंगे। दूसरी साइड ऑयल ऐड करेंगे।
और इसको दोनों तरफ अलट पलट के हम सेक लेंगे। तो ये हमारा यहाँ पर पराठा सिक चुका है। अब हम दूसरा एक और पराठा बना लेते हैं। तो ये यहाँ पर हमने बेल लिया है। उसी तरह से ऑयल लगाएंगे और सूखा आटा डालेंगे और इसको फोल्ड करेंगे। आप चाहें तो इसको सिंपल गोल भी बना सकते हैं। यहाँ पर हमने ये दो लच्छा पराठा बना के दिखाए हैं और आगे बाकी हमने सिंपल ही गोल शेप में ही पराठा बना के लौकी का तैयार किया है। तो ये दूसरा तैयार हो गया है। अब इसको भी हम बेल लेंगे। तो ये भी पराठा हमारा बेल चुका है और इसको भी हम सेक लेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से हमारा पराठा सेक चुका है। अब इसको हम सर्व करेंगे। तो यहाँ पर हमने दही और हरी चटनी के साथ इसको सर्व किया है। तो देखिए, मैंने बताया था आपको कि मैंने गोल शेप में भी पराठे बनाए हैं। तो आप चाहे लच्छा पराठा बना सकते हैं या इस तरह से गोल शेप में भी पराठे बना सकते हैं। तो हमारी ये रेसिपी आप सभी लोगों को पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाइक करें, कमेंट करें एंड सब्सक्राइब करें। वीडियो को फुल वॉच ज़रूर करें। Thanks for watching my video.